Welcome करते हैं आप सभी लोगों का हम sangmere vlogs में। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे, महफूज होंगे। तो ये व्लॉग जो है थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है, एंड तक आप लोग बने रहिएगा। तो अभी इस वक्त जो है मौसम आ, सही था, सुबह सुबह का टाइम है ये। धूप तो ऐसा लगता है सुबह से ही हो जाती है, लेकिन फिर भी थोड़ा ठीक रहता है। उसके बाद जैसे जैसे दिन आगे बढ़ता है धूप में शिद्दत आते जाती है। तो अभी फ़िलहाल हम यहाँ बच्चों के कपड़े खंगाल रहे हैं, कुछ कपड़े मशीन में हैं जो धुल रहे हैं और वो जैसे जैसे होते जाएंगे वैसे वैसे ये जो है ड्रायर करके डालते जाएंगे। तो कपड़े जो है ड्राई होने के बाद तो वैसे ही हो जाता है और फिर बस मुश्किल से पंद्रह मिनट लगता है इनको सूखने में। गर्मी जो है ना इतनी शिद्दत वाली पड़ रही है कि आप नॉर्मल पानी पीना इमेजिन भी नहीं कर सकते। और मतलब बस ये हर वक्त रहता है कि बस ठंडा ठंडा पानी पीते रहो।
ठंडी पानी है।
हाँ
ठंडी पानी है, ठंडी पानी है।
नहीं, ठंडी पानी नहीं, अभी बनाने जा रहे हैं ठंडी पानी।
पानी।
चलिए चलिए बना दें ठंडा पानी, चलिए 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 ठंडा पानी बनाएंगे, ठीक है। हाँ, तो इस तरह का एक पॉट होता है जो जिसको हम लोग बर्फ़ जमने के लिए ही इस्तेमाल करते हैं और उसको बस इस तरह से कूलर में डाल के और पानी भर के फिर वो रख देते हैं, क्योंकि हर वक्त बॉटल भरना मेरे लिए तो बिल्कुल ही इम्पॉसिबल है और फ्रिज पूरी भर जाएगी सिर्फ बॉटल से ही। तो इस तरह से आसानी हो जाती है और बच्चों को भी जब चाहिए होता है तो वो यहाँ से लेके पी लेते हैं। बैठ जाइए, बैठ के पीछे बैठ के बेटी, अच्छे बच्चे हैं ना, ऊपर बैठ जाइए, बैठ के पी लीजिए। हमारे तीनों बच्चों में माशाल्लाह सबसे ज़्यादा पानी शाहजान ही पीते हैं, बाकी दोनों को बोलना पड़ता है और बड़े वाले जो सबसे बड़े हैं उनको तो स्पेशली पानी पीने के लिए बोलना पड़ता है। अभी तो गर्मी की इतनी ज़्यादा गर्मी पड़ रही है कि ख़ुद से भी पी लेते हैं। और अभी जो है ना देखें बस इतनी ही देर में यहाँ पर कपड़े सूख गए थे एक बार के जो हमने धुल खंगाल के डाले थे। तो गर्मियों में बस यही आसानी होती है, आप कितने भी कपड़े धो लीजिए सूख जाते हैं।
ऐमन और आसिफ।
हाँ अमन और का आसिर का।
अभी इसका नहीं है, आप आफिया का नहीं है।
और ये है नेक्स्ट डे का क्लिप, यानी कि election वाला दिन, हमारा vote हमारा अधिकार। तो यहाँ पर हम लोग अपना नाम वगैरह चेक कर रहे हैं, स्लिप में नाम जिसकी जिसकी लिस्ट है वो अपने अपने पास रख ले, स्लिप अपनी अपनी। और अम्मी लोग यहाँ पर अपनी स्लिप लेके जा रही थी vote देने के लिए, क्योंकि सुबह सुबह निकल जाना बेहतर है, वहाँ पर भीड़ वगैरह हो जाती है, फिर गांव के सभी लोग आते हैं तो खड़े होना पड़ता है, और गर्मी का दिन है तो वहाँ पर ज़्यादा इंतज़ार नहीं कर सकते, और सुबह में भीड़ कम होती है तो बस ये लोग जाएंगी और vote दे के आ जाएंगी। और हम लोग जाने वाले हैं थोड़ा रुक के, ठीक है। और यहाँ पर देखिए धूप में ये पड़े हुए हैं सूखने के लिए खरबूज के बीज। तो हम लोग भी जब छोटे थे तो इस तरह से रखते थे, हमारी कज़न ने रखा हुआ है धुल के सूखा सूखने के लिए। तो इसका एक बहुत बेहतरीन इस्तेमाल है, आपको एंड में देखने को मिलेगा हाँ कि वो क्या इस्तेमाल है। और ये वाला जो election वाला दिन होता है हम लोगों के लिए ना, ये एक मतलब ईद वाले दिन के जैसा होता है। इस दिन लोग आते हैं, मिलते हैं, मिलाते हैं, जो लोग मिलना चाहते हैं, क्योंकि हमारे घर के पास ही में है vote देने की जगह, तो वहाँ से बस जिसको भी मिलना होता है वो हमारे यहाँ पर आ जाता है। तो बहुत अच्छा सा माहौल होता है, अच्छा लगता है। और अब हम लोग निकले हैं vote देने के लिए, हम हैं, मेरी कज़न है और हमारी चची हैं। तो आ, क्या है ना, हमारे यहाँ पर बहुत ज़्यादा अल्हम्दुलिल्लाह लोग हैं, तो अच्छा खासा vote हमारे ही घर से हो जाता है। तो वो तो हम सारे कज़न्स जो हैं वो हैं नहीं अभी अवेलेबल। हम जब हम लोग सब लोग होते हैं ना तो बात ही कुछ और होती है। और <laughs> ये जो है यहाँ पे ये एक लेडी खड़ी थी, तो हमारे कज़न बोल रही थी कि आप यहाँ क्यों खड़ी हैं, वहाँ मतलब हमारे बैठ के में आप बैठ जाइए अगर आपको मुश्किल हो रही है, धूप में जैसे वो खड़ी थी ना, तो इसलिए, क्योंकि बैठ का हम लोग का बैठ का मतलब हमारा घर और स्कूल में काफ़ी कम डिस्टेंस है, तो आ, मतलब आराम से जिनको भी बैठना बैठना होता है तो देख लेते हैं। यहाँ पर सामने भी एक पुलिस इंस्पेक्टर बैठ के देख रहे थे कि ये सामने पूरा दिखता है, तो ये लोग आराम से देख लेते हैं। और हम लोग जाके ना वापस आ गए क्योंकि voting मशीन जो है वो ख़राब थी, तो इसलिए उन्होंने बोला कि आप एक डेढ़ घंटे बाद आएँ। और फिर हम लोग फिर दोबारा जा रहे हैं, शाहजान भी थे हमारे साथ <laughs> ये जो है हर जगह हमारे साथ होते हैं। तो अभी हम लोग गए और मेरा इत्तेफाक से यहाँ पर आया नाम मतलब वोटर लिस्ट में, और क्योंकि अभी हमारे लॉ साइड में ना हमारा नाम है नहीं, तो एक vote तो हमारा बनता ही है ना, तो ये हो गया था हमारा। बहुत सेटिस्फेक्शन फील हो रही थी कि हम सब लोगों ने vote दिया और हम थे यहाँ पर। हम हम मतलब ना हमारा ये होता है कि vote का हो तो मतलब vote देना है, देना चाहिए हम लोगों को। तो यहाँ पर हम सब लोगों ने vote दिया और <laughs> यहाँ हम लोग ऐसे ही पोज दे रहे थे, ऐसे सेल्फी वगैरह मतलब ऐसे स्टेटस वगैरह लगाना होता है ना, और हमें तो खैर वीडियो बनानी होती है। तो बस अब यही है। और बाहर भी थोड़ा भीड़ भाड़ हो रही थी, आ, मतलब।
बाहर का ये होता है ना कि स्कूल के भी जैसे जो भी लोग होते हैं, वो भी होते हैं, क्योंकि ऐसे खुला हुआ सा है ना, हम लोगों का ये बैठ के का एरिया है। तो यहाँ पर कार वगैरह भी उन लोग को पार्क करनी होती है तो कर देते हैं और फिर लोग होते हैं बाहर के आने जाने वाले वो लोग। और और यहाँ पर लग रहा है दोपहर का खाना तो बस अभी हम लोग बैठने वाले हैं खाने के लिए। और अगर इस टाइम पे जैसे थे एक दो लोग जिनको खाना था तो उन लोगों ने खाया, फिर हम लोग बैठे। और यहाँ पर देखें, यहाँ पर सारे बच्चे बैठे हुए हैं। तो इसमें अभी चार बच्चे कम हैं <laughs> मतलब तीन हमारे कज़न के और एक और है चच्ची की बेटी है। तो ये लोग अभी फ़िलहाल इतने ही थे तो इतने सब बैठ गए हैं साथ में। और इसके बाद खाना वगैरह हो जाएगा और फिर लोग जो है ना, इस दिन का यही रहता है कि शाम तक लोग आते जाते रहते हैं। तो बस हम लोग भी एक कमरा पकड़ के बैठ गए हैं और क्योंकि हम लोग हैं, हम सब कज़न्स अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त हैं मतलब तीन ही हैं, तीन मैरिड हैं, बाकी <laughs> अनमेरिड हैं और भी जो हैं सब आने वाली हैं अभी। तो हम लोगों ने सोचा कि हम लोग भी बैठ के थोड़ा गॉसिप वॉसिप करते हैं। तो वही कर रहे हैं हम लोग यहाँ पर और ये आम मिल गया हम लोगों को तो वो उसके मज़े ले रहे हैं। तो बस यही सब था। और फिर पता है क्या मतलब ये जो है आम खाने के बाद हम लोग जब ऐसे बैठे रहते हैं ना तो वो जो ये बीज जो होते हैं खरबूजे के, इसका यही इस्तेमाल है, पता है। हम लोग बैठे हुए थे और हमारी कज़न ने मतलब ये लाया बीज जो सूख रहे थे, <laughs> आप लोगों को बताया था हमने ना कि इसका इसका इस्तेमाल दिखाते हैं तो इसका यही इस्तेमाल होता है कि इसको खा के गंद मचानी है। तो बस यही है, वो लेके आई थी बड़े एहतमाम के साथ एक बोल में खरबूजे के बीज और एक खा के छिलका रखने के लिए। तो हम लोग वही बोल रहे थे, इतना मैं, इतना ये मतलब कौन करेगा, एक में खाएगा। तो बस अभी हम लोग बात ही कर रहे थे कहीं कोई गेस्ट ना आ जाए, तो ये जो है और आ भी गई थी, तो हम लोग बिला वजह ऐसे ही फालतू में शर्मिंदा भी हो रहे थे कि इतनी गंद हम लोगों ने मचा रखी है, लेकिन अब क्या ही कर सकते। तो वो भी मतलब रूम में आ गई थी यहाँ पर, इस रूम में वैसे कोई आता नहीं है, लेकिन अब आ गए थे तो करते ही क्या। और वैसे भी उन बीजों को जो है खाने का मज़ा ऐसे ही आता है, मतलब आप उठे तो वहाँ पर बीज फैले रहने चाहिए, फिर चाहे बाद में आपको <laughs> सफाई करनी पड़े। तो बस यही था हम लोगों का ये दिन election वाला। और यहाँ देखें बच्चे कितने खुश हैं, सब एंजॉय कर रहे हैं। और उम्मीद है कि आप लोगों को थोड़ा डिफरेंट लगा हो election विलेक्शन वाला वीडियो, और अच्छा लगा हो तो आप लोग लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching.